नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। इस पॉडकास्ट में मैं बात करने वाला हूँ पुराने बुरे अनुभवों की। जैसे हमारे यहाँ कहावत है कि दूध का जला छाछ भी फूक फूक कर पीता है। तो ये हमारे साथ अक्सर ही होता है कि जब हम कभी कोई नया काम करने जाते हैं और पहले भी हमने कोशिश की होती है, पहले हमारे साथ अगर बुरा हो गया, कोई दिक्कत आ गई, तो फिर अगला वाला काम भी हम नहीं करते डर के मारे, या फिर वो पुराने वाला जो डर है वो बार बार हमारे मन में आता है। तो ऐसी स्थिति में हम आगे नहीं बढ़ पाते हैं और पुराने ख्याल बार बार हमारे मन में आते हैं, तो बहुत दिक्कत होती है जीवन में, हम आगे नहीं बढ़ पाते। और ये हमारे पर्सपेक्टिव होते हैं, पुराने हमने कंक्लूजन निकाल के रखे होते हैं, तो उसको अगर हम पॉजिटिव अनुभव के रूप में इस्तेमाल करें तो बेहतर रहेगा। उसे डरने की ज़रूरत नहीं है, जीवन में सब तरह की घटनाएँ होती हैं। तो अगर आप खुद के ऊपर ध्यान दें कि भाई क्या हुआ था, क्यों हुआ था, समझने की कोशिश करें और स्वीकार करें कि ऐसा होता है जीवन में, अच्छा बुरा सब कुछ होता है, और स्वीकार करें अपनी भावनाओं को, अपने इमोशंस को, और फिर अपने आप को ये बताएं कि जो आपके पहले हुआ है, भूतकाल में, पास्ट में हुआ है, वो ज़रूरी नहीं है कि फ्यूचर में हो या प्रेजेंट में हो। तो इस चीज़ को आपको स्वीकार करना होगा। और अगली बात है कि पुराने अनुभव, बुरे अनुभव जो उनसे अगर निजात पानी है तो आपको सपोर्ट की ज़रूरत पड़ेगी। तो बहुत सारे ऐसे मुद्दे होते हैं जो आप कभी सॉल्व ही नहीं कर पाए, बहुत सारे रिलेशनशिप्स होते हैं, तो बातचीत की जा सकती है, नहीं तो आप उनको माफ़ कर सकते हो, आप खुद को माफ़ कर सकते हो, अपनी डायरी में लिख सकते हो कि मैंने उनको माफ़ कर दिया, खुद को माफ़ कर दिया, खुद की गलतियों को ही माफ़ कर दीजिए। आप किसी काउंसलर के पास जा सकते हो, आप किसी अपने शुभचिंतक से इसके बारे में खुल के बात कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ बातें करने से आपके जो पुराने experiences हैं, पुराने बैड Bad Experiences हैं, वो दिमाग से निकल जाते हैं। और जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है इस पॉडकास्ट की, वो ये है कि अपनी पर्सनल ग्रोथ पर ज़्यादा ध्यान दीजिए। अपनी पूरी सारी एनर्जी, सारी सोच और सारे प्रयास अपने आप को आगे बढ़ाने में और प्रोग्रेस करने में और पॉजिटिव experiences क्रिएट करने में लगा दीजिए। देखिए, हमारे जीवन में प्रॉब्लम इसलिए आ रही है क्योंकि हमारे पास Bad Experiences की लंबी लिस्ट है। तो अगर हम थोड़ा सा प्रयास करके कुछ पॉजिटिव experiences क्रिएट कर लें तो ये पॉजिटिव experiences हमें आगे बढ़ने में बहुत मदद करेंगे। नए लक्ष्य बनाइए, और पास्ट से सीखिए और जो भी सीखा है उसे एक बेहतर भविष्य बनाने की कोशिश कीजिए। अपने आसपास ऐसे लोगों को रखिए जो आपको सपोर्ट करते हों, जो आपको उंगली करते हों, आपकी बैटरी को खाली करते हों, ऐसे लोगों को नहीं जो आपको सपोर्ट करते हों, राइट। जिससे खुशी मिले वो काम ज़्यादा कीजिए, एंजॉय कीजिए, सेलिब्रेट कीजिए। और जब आप अपनी अपनी ग्रोथ पर, अपनी खुशी पर ध्यान देंगे तो पुराने जो बुरे अनुभव हैं वो धीरे धीरे गायब हो जाएंगे और अच्छी अच्छे सोच, अच्छी हैप्पीनेस और बेहतर भविष्य आपके विचारों में और आपके ख्यालों में बना रहेगा। आज के पॉडकास्ट में इतना ही। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा लगा। मिलता हूँ आपसे अगले पॉडकास्ट में।